तॉपिक की नाम है sliding filament model जो के बहुत असान और सिंपल सा टॉपिक है इसको डिसकरवर करें वाले हैं और एफ हग्झ लियम इन दुनों सेंटेसं मिलकर इसको पेश किया जिसका नाम है sliding filament model यह आपके सामने एक मसल फाइबर का structural function unit है जिसके लाम सार को मेर है आपको बते हैं यह A band है यह इसके center में आने वाला H zone है यह M line है यह दोनों एक Z line से लेके दूसरी Z line क्या बनता दिया को सार को मेर है जब भी contraction होगी तो contraction होने के दोरा हमारे मसल के अंदा है यह जो सार को मेर है यह जो structural function unit of muscle fiber है यह इस structure में आ जाता है सबसे पहले यह जो आयो सीन है जो के global structure है यह cross bridge बनाएगा और slide करेगा slide करने से यह जो active protein है यह आगे की तरफ आ जागी तो होगा क्या यह आपके सामने यह structure को मैं इस तरह बनाता हूं जब contraction होती है contraction position के देख तो आप देख सकते हैं इसमें H zone खतम हो गया disappear हो गया high band यह आगे आ चुका यह short term हो चुका है a band बैडट को वैसे रात है यह change नहीं होता जो z line है यह आपको पता है यह पी आगे की तरफ होती और यह साथ सबसे पहले क्या बनेगा क्रोस ब्रीज जो बनाने वाला को ना थिक मायो फिलमेंट है जो पुल करते है एक्टिव प्रोटीन को यह जो ब्लैको लिए इसको पुल करेगा और पुल करने के बार यह टूर्ड दा सेंटर साथ वह सेंटर साथ मेरे में आ जाएंगी ट्रेक्शन के दुरान स्पैसिफिक मूवमेंट अपियर होती है और इस मूवमेंट को नाम दिया जाता है दियार कोल स्लाइडिंग फिलमेंट मूवमेंट है जजाकर लग खैर